हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel exam study classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के पर्वत, भारत के पर्वत, पहाड़, इन सब के बारे में बात करेंगे और उनसे रिलेटेड जितने भी अच्छे अच्छे प्रश्न हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे ही जाते हैं, आज उन प्रश्नों को लेकर आए हैं। और सारे जितने भी पर्वत हैं भारत के, हिमालय से लेकर के कार्डेमम यानी कि उत्तर से लेकर के दक्षिण और पूरब से लेकर के पश्चिम तक जितने भी पर्वत हैं उनकी अवस्थिति क्या है, वे किन राज्यों में स्थित है, उनकी सर्वोच्च चोटी क्या है और उनकी अवस्थिति क्रम के अनुसार क्या है, तो इन सब से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बन सकते हैं और जो परीक्षाओं में बार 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 पूछे ही जाते हैं, आज उन प्रश्नों को आज हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। एमसीक्यू फॉर्मेट में आए हैं, वीडियो को पूरा देखें और लाइक शेयर करें और साथ ही साथ यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। जितने भी देखिए ऊपर ये एक मैप है और इस मैप में हमने ऊपर से इनके ऊपर दिख रहा होगा आपको यहाँ पर कराकोरम, यहाँ से स्टार्ट करेंगे और नीचे आपको कार्डेमम हिल्स, ठीक है, यहाँ तक, और इधर हम नामचा बरवा से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर हम गिरी रेंज गिर, ठीक है, यहाँ तक हम सब कुछ कंप्लीट करेंगे। सारे प्रश्नों के फॉर्मेट में हैं और वीडियो को देखेंगे तो आप सच में कहेंगे कि हाँ वीडियो है, और साथ ही साथ जितने भी प्रश्न आप देखेंगे वो सभी इसी वीडियो में देख करके आपको याद भी हो जाएंगे। उनकी अवस्थिति क्या है क्रम के अनुसार भी देखेंगे, किस कहाँ पर पढ़ते हैं, कितने किन किन राज्यों में उनकी अवस्थिति है। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें ना करते हुए एकदम फिर से हम चलते हैं अपने प्रश्न की तरफ। और ये रहा आपका पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, देखिए, हिमालय पर्वत श्रृंखला किस प्रकार की पर्वत श्रेणी में आता है? ऑप्शन है ब्लॉक पर्वत, अवशिष्ट पर्वत, संचित पर्वत या फिर वलित पर्वत। देखिए जो हिमालय पर्वत है, ठीक है, हिमालय जो पर्वत है ये किस श्रेणी का पर्वत है? तो ये श्रेणी का है वलित पर्वत, ठीक है, इसे हम परतदार पर्वत भी कहते हैं और वलित पर्वत भी। और वलित पर्वत की बात करें तो वलित पर्वत जो संसार में हैं, दुनिया में जितने भी वलित पर्वत हैं, देख तो यूराल, ठीक है, यूराल पर्वत ये भी वलित पर्वत है। रॉकी, रॉकी ये भी एक वलित पर्वत है और आल्प्स, ठीक है, ये भी एक वलित पर्वत है और साथ ही साथ हिमालय, ठीक है, हिमालय भी हमारा एक वलित पर्वत है। तो याद रखेंगे चार पर्वत हैं जो एक वलित पर्वत या परतदार पर्वत इन्हें कहते हैं। और इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी है, यू आर ए हिमालय, ठीक है, यू आर ए हिमालय। इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। You for Ural, are से रॉकी, ए से आल्प्स और हिमालय आपका हिमालय ही है। और इस तरह से आप इनको याद कर सकते हैं। तो सही आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन डी होगा, वलित पर्वत, ठीक है, वलित पर्वत याद रखेंगे। तो हिमालय जो है वो हमारा एक वलित पर्वत की श्रेणी में का पर्वत है। सेकंड क्वेश्चन है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? तो देखिए जहाँ पर आज हिमालय खड़ा हुआ है वहाँ पर कहते हैं कि वहाँ पर एक सागर हुआ करता था और उस सागर का क्या नाम है? उस सागर का नाम है टेथिस, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब यही होगा, टेथिस पर्वत, सॉरी टेथिस से इसकी भूसन्नति से हुई है, टेथिस सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो बात करने सबसे पूर्वी चोटी की, देखिए ऑप्शन ए नामचा बरवा, अन्नपूर्णा, कंचनजंगा और माउंटेन माउंट एवरेस्ट, चार पर्वत हैं। तो माउंट एवरेस्ट आप कहाँ, ये नेपाल में है, ठीक है। कंचनजंगा, कंचनजंगा ये सिक्किम में है, ठीक है। अन्नपूर्णा ये नेपाल में भी, नेपाल में पड़ती है और नामचा बरवा ये अरुणाचल प्रदेश। तो सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर भी हमारा यही होगा ऑप्शन ए नामचा बरवा, क्योंकि नामचा बरवा यानी कि जो भारत को अगर हम इस तरह से बनाएं तो यहाँ पर ये स्थित है नामचा बरवा और भारत की हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है ये, ठीक है। तो सही आंसर होगा नामचा बरवा। अगला क्वेश्चन देखें तो किस हिमालय चोटी को सागर माथा भी कहते हैं? देखिए सागर माथा कहा जाता, सागर का माथा, तो कौन से पर हिमालय की जो चोटी है तो किस चोटी को सागर माथा कहा जाता है? तो सही आंसर जो होगा इसका होगा माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट को सागर माथा कहा जाता है और कहाँ पर कहा जाता है? नेपाल, ठीक है। भारत में भी कहते हैं, लेकिन नेपाल से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है कि नेपाल में हिमालय के हिमालय को की जो एवरेस्ट सर्वोच्च सर्वोच्च चोटी है माउंट एवरेस्ट, उसे किस नाम से बोलते हैं? तो वो सागर माथा के नाम से इसको बोला जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा, माउंट एवरेस्ट। वृहतर वृहतर यानी कि ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है? तो वृहत वृहत्तर यानी कि ग्रेटर हिमालय का जो दूसरा नाम है हिमाद्री, सह्याद्री, असम, शिवालिक। तो ये तो असम तो हमारा असम हिमालय हो गया, ठीक है। इस तरह से हम देखें तो ये जो ये असम हिमालय, ठीक है। और सह्याद्री, सह्याद्री किसे कहा जाता है? सह्याद्री तो जो भारत का जो पश्चिमी तट है, ठीक है, ये पश्चिमी तट जो इसको सह्याद्री के नाम से बोला जाता है। और शिवालिक, शिवालिक इसकी एक श्रेणी है हिमालय की, तो ये भी नहीं होगा। तो सही आंसर होगा इसमें हिमाद्री होगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, हिमाद्री के नाम से इसको बोला जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, लघु हिमालय स्थित है। देखिए लघु हिमालय स्थित है, बात करें लघु हिमालय की तो जिस तरह से जैसा भी मैप बना है, ठीक है, तो यहाँ से सबसे ऊपर ये ट्रांस हिमालय, ठीक है, ट्रांस हिमालय एक महान हिमालय, ठीक है, महान हिमालय है ये। उसके बाद में आता है आपका लघु हिमालय, ये आपका लघु हिमालय है। और उसके बाद में नीचे यहाँ पर आता है ये आपका ये शिवालिक है, ठीक है, शिवालिक। तो सही प्रश्न जो लघु हिमालय स्थित है किसके मध्य में स्थित है? तो तो महान हिमालय और शिवालिक, ठीक है, तो शिवालिक यहाँ से ये शिवालिक है और ये महान हिमालय है और इसके बीच में यहाँ पर ये लघु हिमालय है। तो सही आंसर क्या होगा? शिवालिक और महान हिमालय, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर एकदम करेक्ट होगा, ठीक है, शिवालिक और महान हिमालय। चलिए अगला प्रश्न देखें। अगला क्वेश्चन है, लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे छोटे घास के मैदानों को जम्मू और कश्मीर में क्या कहा जाता है? देखिए जो हिमालय लघु हिमालय है और उसके जो ढालों पर छोटी छोटी कुछ घासें घास मिलती है, तो घास के जो मैदान होते हैं उन्हें जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? और उसे देखिए मर्ग, बुग्याल, प्यार या फिर दुआर, ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा इसका? तो सही आंसर यहाँ पर होगा मर्ग, ऑप्शन नंबर ए मर्ग कहा जाता है जम्मू कश्मीर में। और जो बुग्याल है ये कहाँ कहा जाता है? याद रखेंगे उत्तराखंड में, ठीक है, उत्तराखंड में इन्हें बुग्याल कहा जाता है, जो छोटे छोटे घास के मैदान होते हैं। जो शिवालिक श्रेणी है, शिवालिक श्रेणी के जो पर्वतपादीय हिमालय का पर्वतपदीय है शिवालिक, और वहाँ पर जो छोटे छोटे घास के जो मैदान मिलते हैं उन्हें बुग्याल कहा जाता है। तो सही आंसर यहाँ पर होगा क्वेश्चन नंबर छः का आंसर होगा मर्ग, ठीक है। अगला क्वेश्चन, धौलाधार और पीर पंजाल की जो महत्वपूर्ण श्रेणियां अवस्थित हैं कहाँ अवस्थित हैं ये? महान हिमालय में, ट्रांस हिमालय में, लघु हिमालय या फिर बाह्य हिमालय में। तो धौलाधार और पीर पंजाल, ठीक है, इनकी हम बात कर लें तो धौलाधार और पीर पंजाल जो हैं ये कहाँ पर हैं? देखिए अगर हम भारत का एक मैप बनाएं, ठीक है, भारत का एक मैप बनाकर आ, चलिए जैसा भी बना है, तो देखिए यहाँ पर ये ट्रांस हिमालय, यहाँ पर ये ट्रांस हिमालय है, ठीक है, ट्रांस हिमालय, और उसके बाद में और सबसे ऊपर जो ट्रांस हिमालय, यहाँ पर कौन सी श्रेणी है, कराकोरम है, सॉरी कराकोरम नहीं, ये तो गॉडविन ऑस्टिन होगी। तो यहाँ पर जो श्रेणी है, ठीक है, वो कराकोरम, ठीक है। पेन काम नहीं कर रहा, क्या हो गया, चलिए एक सेकंड रुकें, पेन ने काफ़ी परेशान कर रखा है, पीछे भी जब से लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें भी पेन ने परेशान किया था। चलिए, तो महान हिमालय में ट्रांस हिमालय, लघु हिमालय या फिर बाह्य हिमालय में, तो ये ये जो है ये हमारा ट्रांस हिमालय, उसके बाद में जो नीचे आता है ये हमारा लघु लघु हिमालय, और उसके बाद में नीचे हमारे शिवालय का श्रेणी आती है। तो जो धौलाधार और पीर पंजाल हैं, ठीक है, धौलाधार और पीर पंजाल हैं, ये कहाँ पर हैं, ये लघु हिमालय जो है लघु हिमालय में अवस्थित हैं, लघु हिमालय की श्रेणियाँ हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो होगा सी यहाँ पर करेक्ट होगा, लघु हिमालय, ठीक है, याद रखेंगे लघु हिमालय के हैं धौलाधार और पीर पंजाल। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर आठ है, हिमालय की पीर पंजाल पर्वत श्रेणी किसका भाग है? तो अभी हमने इसकी बात की थी, तो लघु हिमालय, ठीक है, और लघु हिमालय को जब बात करें तो क्या कहा जाता है, लघु हिमालय को भी क्या कहा जाता है? देखिए पार हिमालय, केंद्रवर्ती हिमालय, निम्न हिमालय या फिर शिवालिक हिमालय। तो ऑप्शन यहाँ पर ऐसे हैं कि आप उनमें कंफ्यूज भी हो सकते हैं, ठीक है। तो पीर पंजाल जो है वो किस श्रेणी में आती है? पीर पंजाल जो आती है वो हमारी वैसे निम्न, वो सॉरी लघु हिमालय में आती है, और लघु हिमालय के लिए यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है, तो इसलिए सही आंसर यहाँ पर क्या हुआ, हमारा निम्न हिमालय होगा, ठीक है। निम्न हिमालय को ही लघु हिमालय बोला जाता है, क्योंकि निम्न का मतलब होता है नीचे का हिमालय। और ठीक उसी तरह से बताया तो पहले ट्रांस हिमालय मतलब महान हिमालय, और उसके बाद में फिर लघु हिमालय होता है। तो लघु हिमालय में ही अभी पीछे के प्रश्न में बात की थी, ठीक है। तो पीर पंजाल जो है वो किसमें है, निम्न हिमालय में है। अगला क्वेश्चन देखें, पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है, ठीक है। पीर पंजाल जो श्रेणी है देखिए अरुणाचल प्रदेश में, पंजाब में, उत्तराखंड में और जम्मू कश्मीर में। पीछे भी बात की है तो मैप से आपने देखा होगा, तो जिस जहां हम जिक्र कर रहे थे वो कौन सा स्टेट है, वो है जम्मू और कश्मीर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, जम्मू और कश्मीर, जम्मू एवं कश्मीर में पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है। हिमालय के तलहटी श्रृंखला को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? हिमालय की जो तलहटी की जो श्रृंखला यानी कि हिमालय है, और हिमालय के जो नीचे वाला जो हिस्सा है ये, इसको हम किस नाम से बोलते हैं, क्या कहा जाता है इसको, ठीक है। ट्रांस हिमालय, ट्रांस हिमालय तो ऊपर है अभी, तो इसे नहीं बोला जाएगा। महान हिमालय वही, ठीक है। पीर पंजाल जो एक श्रेणी में होती है लघु हिमालय में, और सबसे नीचे जो कि पर्वत पादीय है, बताया था कि पर्वत पादीय जो क्षेत्र है हिमालय का वो शिवालिक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा, शिवालिक एकदम करेक्ट होगा, ठीक है। जो तलहटी श्रृंखला, या तो तलहटी श्रृंखला है बोलेंगे या फिर पर, पर्वत पादीय, ठीक है, पर्वत पदीय क्षेत्र, ठीक है, कि पर्वत पदीय जो श्रृंखला है हिमालय की उसे किस नाम से बोला जाता है, तो उसका भी सही आंसर आपका शिवालिक होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, हिमालय के सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है, ठीक है, काली, शिवालिक, देहरादून या फिर कुमाऊं, ठीक है। हिमालय के सबसे बाहरी जो पर श्रेणी है वो कौन सी है, ठीक है। तो सबसे बाहरी का मतलब वही है जो पर्वत पदीय क्षेत्र है, पर्वत पदीय जो श्रेणी है वो कौन सी बताई थी, वो शिवालिक अभी बताया, तो सही आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी शिवालिक होगा। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हिमालय का पर्वत पदीय प्रदेश है, तो वही प्रश्न बार बार रिपीट हो रहा है। और देखा होगा आपने कि एक ही प्रश्न को किस तरह से तीन बार तीन तरह से चेंज करके उसको इधर से उधर और तीन तरीके से उसको प्रश्न को पूछा है, और एग्जामिनर आपके साथ में यही खेलता है कि प्रश्न तो वही होता है लेकिन उसको किसी भी तरह से उसकी उसे चेंज कर देता है ताकि वहाँ पर जो स्टूडेंट हैं वो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न में आ जाएं और उसका सही आंसर देने में थोड़ी उनको परेशानी हो। लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से करेंगे, अगर आप एमसीक्यू प्रश्नों की अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए कोई भी मुश्किल नहीं है, आप उन प्रश्नों को अच्छी तरह से कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो यहाँ पर भी हिमालय का जो पर्वत पदीय प्रदेश है, पर्वत पदीय जो क्षेत्र है, उसको कई बार जिक्र भी किया है मैंने, तो यहाँ पर ये इसका जो सही आंसर होगा वो शिवालिक होगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा यहाँ पर शिवालिक, वो आपने भी कर लिया होगा और उम्मीद है कि आपने इस प्रश्न का जवाब आने पर भी पहले ही सही कर लिया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। अगर निम्नलिखित में से कौन सबसे नवीन पर्वत श्रेणी है, ठीक है, सबसे नवीन पर्वत श्रेणी, देखिए हिमालय, देखिए बात कर लें अरावली की, तो अरावली जो है ये सबसे पुरानी है, ठीक है, सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी है ये, कौन सी, अरावली, ठीक है। विंध्य भी नहीं है और अन्नामलाई ये दक्षिण में है, लेकिन यहाँ पे बात करें शिवालिक की, तो शिवालिक जो है बात तो हो रही है यहाँ पर सबसे नवीन पर्वत श्रेणी की, तो सबसे नवीन पर्वत श्रेणी यहाँ पर शिवालिक ही है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा, शिवालिक। अगला क्वेश्चन देखें, शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ है, तो शिवालिक जो श्रेणी है इसका जो निर्माण हुआ है वो किस, किस युग में हुआ है, तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा, सही आंसर होगा इसमें कि जो शिवालिक श्रेणी है उसका जो निर्माण हुआ वो सीनोजोइक में हुआ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा, सीनोजोइक।
चलिए फोर्टीन के बाद में चलते हैं हम फिफ्टीन क्वेश्चन। सतलज और काली नदियों के बीच स्थित हिमालय के भाग को किस नाम से भी जाना जाता है? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जवाब देने से पहले मैं आपको एक मैप की तरफ लेके चलता हूं और वहां पर आप इस तरह के प्रश्नों को एकदम क्लियर कर लेंगे। ठीक है, एक मैप लगाया है मैंने और उस मैप को हम देखेंगे। देखिए ये मैप है, क्वेश्चन आंसर आपने देख लिया होगा कुमाऊं हिमालय, लेकिन मैप के हिसाब से हम इसको समझते हैं। देखिए जो पंजाब हिमालय, देखिए हिंद जो सिंधु नदी है, ठीक है, इंडस, इंडस, ठीक है, ये इंडस रिवर है ये वाली, और यहाँ से और जो सतलज नदी है ये यहाँ की इतना जो इतना जो हिस्सा है इसके बीच का जो पार्ट है उस पार्ट को हम बोलते हैं पंजाब हिमालय। ठीक है, पंजाब हिमालय इसको बोला जाता है, इसे पंजाब हिमालय कहते हैं। और सतलज नदी से लेकर के काली नदी तक, ठीक है, सतलज नदी से लेकर काली नदी तक जो हिस्सा है वो कुमाऊं हिमालय कहते हैं। और काली नदी से लेकर के जो तीस्ता नदी है, तीस्ता नदी के बीच इसको नेपाल हिमालय के नाम से बोला जाता है। और तीस्ता से लेकर के दिहांग नदी तक, ठीक है, ब्रह्मपुत्र यानी कि दिहांग नदी तक का जितना भी पार्ट है इसे हम असम हिमालय के नाम से बोलते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आपको यहाँ पर चार प्रश्न क्लियर होंगे और अगर इस तरह का कोई प्रश्न आप आगे आएगा तो उसे आप अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है, तो याद रखेंगे सतलज और सतलुज के जो बीच का जो पार्ट है उसे पंजाब हिमालय, सतलज से लेकर के काली नदी के बीच का जो है वो आपका कुमाऊं हिमालय, और काली नदी से तीस्ता तक नेपाल, और तीस्ता से लेकर के दिहांग या फिर ब्रह्मपुत्र नदी के बीच का जो पार्ट होता है पार्ट है उसे हम असम हिमालय के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इस प्रश्न का जो 15 नंबर क्वेश्चन है इसका जो सही आंसर कुमाऊं हिमालय होगा, क्योंकि सतलज से काली नदी के बीच यहाँ पर पूछा है, सतलज से काली नदी, तो सतलज ये रही और काली यही, तो कौन सा है ये कुमाऊं हिमालय, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही होगा, आंसर यहाँ पर आपने देख लिया ही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। तीस्ता और दिहांग नदियों के बीच आने वाले हिमालय के भाग को क्या कहा जाता है? तो इस प्रश्न का सही जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे, क्योंकि इस पर आपने मैंने इसको आपको अच्छे से बताया है, तो इसका जो जवाब है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि तीस्ता और दिहांग नदियों के बीच आने वाले हिमालय के भाग को क्या कहा जाता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्न में से कौन हिमालय की चोटियों के पूर्व से पश्चिम दिशा में सही क्रम को प्रस्तुत करता है? ठीक है, चार ऑप्शन हैं और चार में हिमालय के कुछ चोटियां दी हुई हैं और इन चोटियों को हमें पूर्व से पश्चिम की तरफ इन्हें व्यवस्थित करना है। देखिए पूर्व से पश्चिम मतलब इधर से इधर को हमें इन्हें पश् व्यवस्थित करना है, ठीक है। देखिए नामचा बरवा, तो सबसे पहले एक क्वेश्चन आया था, सेकंड क्वेश्चन था शायद कि हिमालय के सबसे पूर्वी जो चोटी है वो कौन है, तो उसका सही आंसर था नामचा बरवा। तो नामचा बरवा ही सबसे पूर्व की चोटी होगी, ठीक है, सबसे पूर्व में है तो नामचा बरवा ए और डी में है, ठीक है, और बी और सी में ये नहीं है, तो आप यहाँ बी और सी को तो एलिमिनेट ही कर देंगे, इनको आप बारे में कोई चर्चा नहीं करेंगे, ठीक है। अब करते हैं दो हैं, देखिए नामचा बरवा, नामचा बरवा जो बताया था मैं अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश का पूरब, ठीक है, अगर एक छोटा सा मैप बना लिया जाए, ठीक है, एक छोटा सा मैप बना लिया जाए इंडिया का, तो चलिए, ठीक है, तो देखिए जैसा ही बनाए, चलिए नामचा बरवा, कंचनजंगा, नंदा देवी, माउंट एवरेस्ट। देखिए नामचा बरवा की बात करें तो नामचा बरवा आपका यहाँ पर है, नामचा बरवा है ये, ठीक है, नामचा बरवा, ठीक है, नामचा बरवा एन बी का नाम दे दिया। उसके बाद में कंचनजंगा सिक्किम में है, ठीक है, कंचनजंगा कहाँ पर है ये, ये सिक्किम में है कंचनजंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका यहाँ पर कंचनजंगा, ये सिक्किम वाला पार्ट है, ठीक है, तो यहाँ पर ये कंचनजंगा, ठीक है। उसके बाद में नंदा देवी और माउंट एवरेस्ट, ठीक है, नंदा देवी और माउंट एवरेस्ट, तो दो हमारे यहाँ पर एकदम सही हैं, एक और दो, लेकिन यहाँ पर नंदा देवी और माउंट एवरेस्ट और माउंट एवरेस्ट और नंदा देवी दोनों आपस में एक अलग अलग हो रहे हैं। तो बात करें माउंट एवरेस्ट के, माउंट एवरेस्ट आपके नेपाल में है और नंदा देवी को जो बताया था वो कहाँ पर है नंदा देवी, ये उत्तराखंड में है यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरह से इसको व्यवस्थित कर सकते हैं, नामचा बरवा, कंचनजंगा और उसके बाद में यहाँ पर आप लगाएंगे माउंट एवरेस्ट और यहाँ पर नंदा देवी, ठीक है। तो लास्ट में Nanda Devi option number D यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसका सही आंसर तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि अगर हमें सभी की चोटी या सभी इनके बारे में मालूम है कि कौन सी किस प्रदेश में पड़ती है और हमने एक बार मैप को अच्छे से देखा है, तो हम वहाँ पर हम प्रश्नों को सही कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। देखिए एक मैप लगाया है तो यहाँ पर भी देख सकते हैं नामचा बरवा, ठीक है, नामचा बरवा, उसके बाद कंचनजंगा है, उसके बाद मकालू, एवरेस्ट, अन्नपूर्णा, धौलागिरी और यहाँ पर आपकी क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी आपकी नंदा देवी, ठीक है। इस मैप को आप स्क्रीन शॉट लेना चाहिए, स्क्रीन शॉट ले लें और साथ ही इसमें याद रखें कि पूर्व से पश्चिम चोटियाँ कौन सी हैं। पश्चिम भाग में हिमालय के श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर निम्न में से कौन सा सही, कौन सा क्रम सही है, ठीक है।
दक्षिण से लेकर के उत्तर की ओर, ठीक है, यानी कि यहाँ से लेकर के ऐसे हमको इनको लगाना है, ठीक है। तो इसमें लगाना है कि देखिए शिवालिक, लघु और महान हिमालय, और इसका आंसर आप बड़े आराम से दे भी सकते हैं, बड़े आराम से इसमें दे सकते हैं, ठीक है। तो सबसे ऊपर कौन होगी, ठीक है, दक्षिण से, ठीक है, दक्षिण से उत्तर की ओर करना है, मतलब पहले सबसे पहले हम दक्षिण में कौन है, तो सबसे नीचे कौन सी श्रेणी है, सबसे नीचे जो श्रेणी है वो है, सबसे नीचे है आपकी शिवालिक श्रेणी, ठीक है। शिवालिक श्रेणी दो में है, एक मतलब ये ख़त्म, ये ख़त्म, ठीक है। तो ये यहाँ पर है, और उसके बाद में शिवालिक के बाद में क्या आएगा, लघु हिमालय आएगा, और लघु हिमालय के बाद में आएगा महान हिमालय। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा हमारा। तो शिवालिक, लघु हिमालय और उसके बाद में महान हिमालय। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, हिमालय पर्वत श्रेणी निम्न में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो उत्तराखंड, सिक्किम और हिमाचल प्रदेश। देखिए हिमाचल प्रदेश में भी हिमालय पर्वत का विस्तार है और सिक्किम में भी है, क्योंकि सिक्किम में कंचनजंगा, ठीक है, और उत्तराखंड में नंदा देवी, शिवालिक वगैरह जो श्रेणी है वो उत्तराखंड में आते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में इसका विस्तार नहीं है, उत्तर प्रदेश में इसका विस्तार नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन नहीं था, सही क्वेश्चन था, एकदम छोटा सा क्वेश्चन था। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं। देखिए यदि हिमालय पर्वत श्रेणियाँ नहीं होती तो भारत में सबसे अधिक संभाव्य भौगोलिक प्रभाव क्या होता? देखिए जो अगर हिमालय नहीं होता तो क्या होता? सबसे पहले कथन है, देश में अधिकांश भाग में साइबेरिया से आने वाली शीत लहरों का अनुभव होता। सिंधु गंगा मैदान इतनी सुविस्तृत जलोढ़ मृदा से वंचित होता और मानसून का प्रतिरूप वर्तमान प्रतिरूप से अलग होता, ठीक है। तो तीन कथन है, तीनों कथन में देखना है, यदि हिमालय ना होता तो इन हमारा क्या प्रभाव पड़ता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जो प्रश्न है आईएएस का प्रश्न है। और यहाँ पर हम जो सही देखें तो देखिए सही बात कही है पहले क्वेश्चन कथन ने कि यदि हिमालय नहीं होता तो साइबेरिया से आने वाली जितनी भी जो लहर, जो ये हमारा हिमालय खड़ा हुआ है और ये आपका इंडिया है, ठीक है, तो इधर यहाँ से आने वाली जितनी भी जो शीत लहरें हैं, ठीक है, अगर हिमालय यहाँ पर हो ना होता तो क्या होता, ये सीधे सीधे एंटर कर जाते इंडिया में, और जब सीधे एंटर करते तो क्या होता, या इस क्षेत्र में क्या होता, पूरे क्षेत्र में शीत यानी कि ठंड का, शीत लहर का बहुत ज़्यादा अधिक अनुभव होता। तो ऑप्शन नंबर एक तो सही है, ठीक है। सिंधु गंगा मैदान इतनी सुविधा जलोढ़ मृदा से वंचित होता, ये कथन भी यहाँ पर एकदम सही है, क्योंकि हिमालय से निकलने वाली जितनी भी जो नदियाँ हैं, ठीक है, ठीक है, वो अपने साथ में जो भी लेकर के आती हैं और मैदानों में छोड़ देती हैं, तो उससे जलोढ़ मृदा का निर्माण होता है। तो गंगा और सिंधु, सॉरी, सिंधु और गंगा का जो मैदान है वो उसमें जलोढ़ मृदा नहीं होती, क्योंकि वहाँ से जब पर्वत ही नहीं होता तो नदियाँ भी वहाँ से कास नहीं हो पाती, क्योंकि वहाँ से कुछ और तीन है, मानसून के प्रतिरूप वर्तमान प्रतिरूप से भिन्न होता। तो दोनों कथन हैं ऊपर के, जो ऊपर का एक कथन है कथन उससे हम लगा सकते हैं कि जो मौसम अब है, जो जलवायु वर्तमान मानसून अब है उससे भिन्न होता। तो इस तरह से हमारे तीनों कथन यहाँ पर एकदम करेक्ट होंगे और ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। ए वन टू और थ्री यहाँ पर एकदम सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, यदि हिमालय पर्वत श्रृंखला अस्तित्व में ना होती तो निम्न में से क्या हुआ होता? तो क्या हुआ था? तटीय क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु होती नहीं, ऐसा नहीं होता। सर्दियों के महीने में मानसून की वर्षा होती, ऐसा भी नहीं होता। सर्दियों में उत्तर भारतीय मैदान और अधिक ठंडे होते, ऐसा हो सकता है क्योंकि साइबेरिया, ठीक है, साइबेरिया से आने वाली जो लहरें हैं, जो ठंडी लहरें वहाँ से आती हैं, वो इंडिया में एंटर कर जाती है और एंटर करने के बाद में वो जो उत्तर भारत का उत्तर भारत का जो मैदान है वो अधिक ठंडा होता है, ठीक है। और भारत के उत्तर पश्चिम भाग में आर्द्र स्थिति होती, तो इसे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा कि सर्दियों में उत्तर भारतीय मैदान और अधिक ठंडे होते, ठीक है। और इसकी जो व्याख्या है वो पिछले प्रश्न में कर चुके हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, अराकान या पेगुयोमा प्रसार उस हिमालय का है जो स्थित है कहाँ पर? देखिए अराकान योमा जो पर्वत है वो कहाँ पर है? देखिए इस तरह से जब हम, ठीक है, इस तरह से, तो ये हिमालय पर्वत है और यहाँ से फैला हुआ है और इस तरह से ये घुमावदार होकर के यहाँ तक आ रहा है, ठीक है, इस तरह से बाहर। तो यहाँ पर कौन सा कौन सा देश है, कौन कंट्री है? तो यहाँ पर कौन सा है? म्यांमार है, ठीक है, कौन सा है? म्यांमार। तो म्यांमार में जो हिमालय का जितना हिस्सा है वो जो एंटर कर रखा है जिसने म्यांमार में, तो उसे अराकान योमा कहा जाता है। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, म्यांमार में। हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ स्थित है? तो कंचनजंगा के बारे में कई बार बातें हो चुकी हैं, तो इसका सही आंसर आपका होगा सिक्किम होगा, सिक्किम में स्थित है हिमालय की ऊंची चोटी, ठीक है। हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ स्थित है? तो सिक्किम में है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में से भारतवर्ष की कौन सी सबसे ऊंची चोटी है? ठीक है, इस प्रश्न को अगर आप पढ़ेंगे तो सही सही एकदम आंसर आप लगा देंगे, लेकिन और उसकी गलती भी करेंगे, क्योंकि अगर आप प्रश्न को ठीक से नहीं पढ़ रहे हैं, प्रश्न को ठीक से पढ़ना है कि इसमें पूछा है कि भारतवर्ष की कौन सी सबसे ऊंची चोटी है, तो भारत की सबसे, भारत की पूछा है ना कि दुनिया की पूछा है, संसार की पूछा है। तो भारत की पूछा है तो भारत की पूछने के लिए हम के पहले एक ऑप्शन को एलिमिनेट करते हैं, किसको करेंगे? ऑप्शन नंबर डी को करेंगे, एवरेस्ट को, ठीक है, क्योंकि एवरेस्ट कहाँ पर है? ये एवरेस्ट आपका नेपाल में है, ना कि भारत में, ठीक है। तो यहाँ से ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, और कंचनजंगा, नंदा देवी या फिर मकालू। तो भारत की इनमें सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची चोटी इसमें है आपकी हमारा कंचनजंगा है, जो सिक्किम में है, ठीक है, कंचनजंगा है, और उसके बाद में नंदा देवी, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर ए यहाँ पर सही होगा, कंचनजंगा कहाँ पर है? सिक्किम में है। भारत में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछा है, ठीक है। अगर यहाँ पर भी एवरेस्ट का ऑप्शन जरूर देगा, अगर ये प्रश्न एग्जामिनर बनाता है तो सही आंसर के साथ साथ में यहाँ पर ऑप्शन देगा माउंट एवरेस्ट 101%। तो कामेट है, नागा नंदा कोट है, नंदा देवी के टू है। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। के टू जो है वो भारत की सबसे ऊंची चोटी है और भारत की सबसे ऊंची चोटी है और दुनिया के दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी है। सबसे पहले नंबर पर माउंट एवरेस्ट और सेकंड नंबर पर गॉडविन ऑस्टिन, जिसे हम के टू के नाम से भी जानते हैं। कहाँ पर है ये? कश्मीर, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो सही आंसर होगा इसका option number D, K two Godwin Austen. चलिए, निम्न में से कौन संसार की दूसरी सर्वोच्च चोटी है? तो अभी इसका आंसर दिया था के टू है, बताया था, ठीक है। तो के टू तो ऑप्शन में नहीं है, क्या है? गॉडविन ऑस्टिन है, तो हम गॉडविन ऑस्टिन के साथ में चले जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, Godwin Austen. Next question, Godwin Austen स्थित है कहाँ? महान हिमालय में, लद्दाख में, कराकोरम में या फिर जास्कर श्रेणी में, ठीक है। तो माउंट सॉरी गॉडविन ऑस्टिन ये कहाँ स्थित है, ये पूछा है इसमें कि गॉडविन ऑस्टिन कहाँ पर है, और महान हिमालय में है, लद्दाख में है या फिर कराकोरम श्रेणी में है या जास्कर श्रेणी में है, ठीक है। तो जो गॉडविन ऑस्टिन है वो कराकोरम में है, ठीक है। कराकोरम जो श्रेणी है कराकोरम में स्थित है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। और जो कराकोरम है वो किसके किसका हिस्सा है? हम्म, तो इसका भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है। एक दो प्रश्न का आप कमेंट बॉक्स में आंसर दें, इससे आपको याद रहने की ज़्यादा संभावना होगी, क्योंकि अगर आप कोई प्रश्न बनाते हैं और कोई प्रश्न आपका बनता है एग्जाम में और वही प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलता है, तो आपको उस प्रश्न का आंसर एकदम याद आ जाएगा कि हमने इस प्रश्न का आंसर एक कमेंट बॉक्स में दिया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कराकोरम में हो गया। तो निम्न में से सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? कामेत, कुन्नुल, नंदा पर्वत या फिर नंदा देवी। तो सबसे ऊंचा जो पर्वत है इसमें कौन सा है? देख, कामेत है, कुन्नुल है, नंगा पर्वत है या फिर नंदा देवी है। तो इसमें जो सही आंसर होगा, नंदा देवी तो छोटा है, किससे? नंगा पर्वत से। तो नंगा पर्वत यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। नंगा पर्वत कहाँ है? ये भी जम्मू एंड कश्मीर में है, ठीक है।
जम्मू कश्मीर नहीं, सॉरी लद्दाख में है तो ये, ठीक है, लद्दाख। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, कौन सा पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? तो अरावली है, कुन्नुल है, कराकोरम, हिंदू कुश, ठीक है, कुन्नुल, कराकोरम और हिंदू कुश, ठीक है। तो कुन्नुल भी है, कराकोरम भी है, हिंदू कुश भी है, ठीक है। हिंदू कुश और कुन्नुल ये सभी कहाँ, पामीर की गांठ जो है उस पामीर की गांठ से ये बंधे हुए हैं, इस तरह से फैले हुए हैं ना। तो यहाँ पर कौन से, ये पामीर नोट है, ठीक है। एशिया वाले इसमें हमने इसके बारे में चर्चा की है। तो लेकिन अरावली इस श्रृंखला का हिस्सा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, option number A Aravalli. Aravalli Bharat की नहीं दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है, याद रखेंगे, ठीक है। जिसका विस्तार कहाँ से है, गुजरात राजस्थान से लेकर के पहुँच जाती है दिल्ली तक ये श्रृंखला, ठीक है। तो उत्तर पश्चिम भारत में स्थित पर्वत है, उत्तर पश्चिम में, ठीक है, उत्तर पश्चिम में पूछा है भाई, तो उत्तर पश्चिम बना लेते हैं, चलिए तो उत्तर पश्चिम बना लेते हैं, तो ये उत्तर पश्चिम बन गया, ठीक है। तो उत्तर तो ये हो गया, पश्चिम ये हो गया। तो उत्तर पश्चिम में कौन देखे, सतपुड़ा, सतपुड़ा तो यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ पर है सतपुड़ा तो यहाँ पर, ठीक है। उसके ऊपर कौन सी है, विंध्या, और विंध्या के नीचे कौन सी नदी बहती है, नर्मदा, और नर्मदा के नीचे कौन, इसके इसके नीचे कौन सी बहती है, वो बहती है ताप्ती, ठीक है। तो विंध्यालय होगा, हिंदू कुश, हिंदू कुश तो यहाँ पर पहुँच गई, ठीक है, हिंदू कुश यहाँ पहुँच गए। विंध्याचल वही बताया था कि यहाँ पर है ये, और पश्चिम पूछा है कि उत्तर पश्चिम में, तो कहाँ पर ये है, यहाँ पर अरावली पर्वत, ठीक है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, अरावली। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, भारत में अरावली पर्वत का निर्माण हुआ है, तो भारत में जो अरावली पर्वत का जो निर्माण हुआ है वो कब हुआ है, ठीक है। तो देखिए मेसोजोइक, कैलेडोनियन या टर्सरी या हर्सिनियन, ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा कोलिडोनियन युग में, ठीक है, कोलिडोनियन युग में होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। तो बहुत अच्छे प्रश्न हैं, सभी प्रश्नों को एक बार ज़रूर रिवाइज करें, एक बार वीडियो को जरूर जरूर देखें तो आपको ये सभी प्रश्न याद हो जाएंगे। तो भारत के सबसे पुराना पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो भारत की सबसे पर्वत पुरानी श्रेणी, आप दुनिया की सबसे पुरानी श्रेणी एक ही है, और वो कौन सी है? अरावली है। कई बार इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा, अरावली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? अरावली और विंध्य श्रृंखलाओं के बीच, ठीक है, अरावली का पूछा है और एक पूछा है किसका, चलिए एक मैप सा बनाए छोटा सा, चलिए ये बनाया हमने इस तरह से एक मैप बनाते हैं, कभी तो अच्छा सा बन जाता है और कभी ऐसा बनता है ये, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, जैसा ही बनाए। देखिए अरावली, अरावली तो हो गई आपकी यहाँ पर, ठीक है, अरावली, ठीक है, यहाँ पर है। और विंध्य है आपकी लगभग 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 देखिए यहाँ पर है, एकदम मैं पॉइंटिंग नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पर, यहाँ से सम, यहाँ समझ लीजिए, ठीक है। और इनके जो मध्य है ये कौन सा पठार है, तो इसके बारे में यहाँ पर पूछा है, ठीक है, इसके बारे में यहाँ पर पूछा है कि यहाँ पर ये कौन सा पठार है। तो अरावली, ठीक है, अरावली, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर के बारे में बात करें तो छोटा नागपुर तो यहाँ के आसपास है कहीं, ठीक है। प्रायद्वीप पठार, प्रायद्वीप पठार तो नीचे की तरफ चला गया, ये सब ये प्रायद्वीप पठार है। हाँ, तो बात करें कहाँ, तो ये कौन सा, ये है आपका मालवा का पठार, ठीक है, मालवा का पठार, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा, मालवा का पठार, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखें, पचास प्रश्न देखेंगे, प्रश्न तो बहुत ज़्यादा है लेकिन हम इसमें देखेंगे केवल पचास प्रश्न। अब आबू पहाड़ियों पर गुरु शिखर किस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है? तो आबू पर्वत यानी कि माउंट आबू, ठीक है, ये किसकी है और उसकी एक चोटी है सबसे ऊंची कौन सी, गुरु शिखर। तो गुरु शिखर किसकी सबसे सर्वोच्च चोटी है? ये है अरावली, जो भारत ही नहीं दुनिया की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, कौन सी, अरावली। और अरावली की जो सबसे ऊपर जो चोटी है वो कौन सी है, वो है गुरु शिखर, ठीक है, गुरु शिखर। और बात कर लें इसकी ऊंचाई की, तो लगभग सत्रह सौ बाईस मीटर इसकी ऊंचाई है, किसकी, गुरु शिखर के, अरावली की नहीं, गुरु शिखर की है, ठीक है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, माउंट आबू यहीं पर है, माउंट आबू जो दिल, दिलवाड़ा जैन मंदिर है, ठीक है। चलिए थर्टी फाइव, किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? भाई कश्मीर घाटी स्थित है कहाँ, किन दो के बीच में स्थित है कश्मीर घाटी? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ठीक है, तो कश्मीर घाटी क्या है, चलिए कश्मीर घाटी स्थित है कहाँ, वृहत हिमालय और पीर पंजाल के बीच, लद्दाख जास्कर, वृहत हिमालय या फिर जास्कर या कराकोरम लद्दाख, इन किसके बीच में है, ठीक है। तो जो कश्मीर घाटी कहाँ है, देखिए महान हिमालय, और उसके बाद में यहीं को पीर पंजाल है जो लघु हिमालय के उसमें आती है, ठीक है, और यहीं पर क्या है ये कश्मीर घाटी, ठीक है, तो इन दोनों के बीच है, तो वृहत हिमालय और पीर पंजाल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें थर्टी से, कुल्लू घाटी किन पर्वत श्रेणियों के बीच में? कुल्लू घाटी आ गई या पहले कश्मीर घाटी आई? चलिए कुल्लू घाटी भी देखते हैं, कुल्लू घाटी कहाँ है? तो कुल्लू घाटी देखिए, कुल्लू घाटी अगर हम बात करें जो देखिए पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल जो श्रेणी है, एक तो पीर पंजाल श्रेणी है और एक है कौन सी, उसी के नीचे है कौन सी, एक है धौलाधार, ठीक है, धौलाधार श्रेणी, ठीक है, और इन्हीं पर्वतमालाओं के बीच में स्थित है क्या, कुल्लू घाटी, ठीक है, क्या है, कुल्लू घाटी, ठीक है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा, धौलाधार और पीर पंजाल, यानी कि ऑप्शन नंबर सी पर जाएंगे हम, धौलाधार और पीर पंजाल के बीच में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो सी आंसर हो गया। निम्न में से किन पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? देखिए सह्याद्री के नाम से जो जाना जाता है, किसको जाना जाता है? वो जाना जाता है पश्चिमी घाट को। तो पश्चिमी घाट है जो आपका इस तरह से है, और ये जो पश्चिमी घाट है ना, ये वाला, ये तो ये सब इसको किसके नाम से जाना है? ये सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। इधर से पूर्वी घाट भी आ जाता है, ठीक है, ये पूर्वी घाट, और आप आकर यहाँ मिल जाते हैं। ये कहाँ मिलते हैं? यहाँ करके नीलगिरी पर, ठीक है, नीलगिरी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी हर किसी बोर्ड का, हर किसी आयोग का, हर किसी एग्जामिनर का ना एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई कई बार रिपीट हुआ है ये। अगर इस प्रश्न का अगर किसी घटनाक्रम, घटना चक्र में देखें या कहीं देखें ना, तो इसी के नीचे सबसे ज़्यादा सन लिखे हुए मिलेंगे कि इतने में आया, इतने में आया और उसके बाद आया, इसमें आया, ठीक है। तो नीलगिरी और क्या, नीलगिरी पर पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट आकर के मिलते हैं। नीलगिरी की सर्वोच्च चोटी की बात कर लें तो सर्वोच्च चोटी इसकी कौन सी है? डोडा बेट्टा, डोडा बेट्टा, ठीक है, डोडा बेट्टा इसकी सर्वोच्च चोटी है। चलिए क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर क्या होगा? पश्चिमी घाट, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा, पश्चिमी घाट, यानी कि ऑप्शन बी सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन हमारा सह्याद्री का उच्चस्थ शिखर है। सह्याद्री यानी कि जो पश्चिम घाट है, पश्चिम घाट की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? ठीक है, तो पश्चिम घाट यानी कि जो पश्चिम घाट है ये इस तरह से यहाँ से पश्चिम घाट है और यहाँ पर एक से है अन्नामलाई, ठीक है, अन्नामलाई के पर ऊंची है सबसे ऊंची जो चोटी कौन सी है वो है अनाईमुड़ी, ठीक है, अनाईमुड़ी, ठीक है, अनाईमुड़ी। तो इसका जो सही आंसर होगा अनाईमुड़ी। दोदा बेटा किसकी है? दोदा बेटा भी बताया था, ये नीलगिरी की है, ठीक है, किसकी है ये? नीलगिरी की। चलिए क्वेश्चन नंबर तो सी यहाँ पर अनाईमुड़ी होगा।
थर्टी एट हुआ, चलो थर्टी नाइन। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी है। प्रायद्वीपीय भारत, प्रायद्वीपीय भारत यानी कि दक्षिण, इसी की बात हो रही है, ये प्रायद्वीप भारत ही तो है, ये सब ये सब पर प्रायद्वीपीय भारत है, तो इसकी जो सर्वोच्च उच्चतम जो पर्वत चोटी है वो कौन सी है? तो वो आपकी यही है अनाई मुड़ी अन्नामलाई के सर्वोच्च चोटी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा। चालीस नंबर देखते हैं, इनमें से कौन सी श्रेणी, कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो इसका भी सही आंसर क्या होगा? यही होगा अनाई मुड़ी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। अनाई मुड़ी के एक भी प्रश्न को कई बार बदल करके पूछा और यही उद्देश्य है यहाँ लाने का कि आप उन प्रश्नों से, आप उन प्रश्नों को फेस अच्छे से फेस करें ताकि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो और आप सही से एग्जामिनर का जिस तरह से उनका दिमाग होता हो आप भी उसी तरह से अपना दिमाग चलाएं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्टी वन देखें तो उत्तर और दक्षिण भारत की कौन सी पर्वत श्रृंखला पृथक करती है? तो हिमालय, विंध्य, सतपुड़ा या फिर पश्चिम घाट। कौन सी पर्वत श्रेणी है जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत को अलग अलग करती है? ठीक है, तो अलग अलग कौन सी पर्वत श्रेणी है? तो यहाँ पर देखिए, जब भारत को हम इस तरह से करें तो यहाँ पर है ना, चलिए इस तरह से, तो यहाँ पर एक, तो यहाँ पर सतपुड़ा, ठीक है, सतपुड़ा है ये तो, और सतपुड़ा के ऊपर ही यहाँ पर है विंध्य, ठीक है, विंध्य। तो ये क्या होता है, ये क्या काम करती है, ये लगभग भारत को दो पार्ट में बांटती है, यानी कि उत्तर भारत और दक्षिण भारत, यानी कि साउथ इंडियन और नॉर्थ इंडियन, लगभग बांटती है, यानी कि अलग अलग करती है। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर से यहाँ पर करेक्ट होगा विंध्या, ठीक है। चलिए देखिए अवस्थिति, अवस्थिति बताते जा रहे हैं तो उसे भी ध्यान रखेंगे। नागा, खासी और गारो पहाड़ी स्थित है, तो गारो तो नागा, खासी, गारो, ठीक है, तो इसमें कौन कौन से, तो नागा है नागालैंड, ठीक है, खासी, गारो, मिजो है, ठीक है, और क्या है पटकाई बूम, और साथ में और एक क्या है जयंतिया, ठीक है। तो ये सारे के सारे कहाँ हैं, ये हैं हमारी कहाँ, पूर्वांचल में, ठीक है। पूर्वांचल जो पर्वतमाला ना, ये वाली जहाँ पर सभी हैं, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, मेघालय, मणिपुर, ये सब है ना। तो यहाँ पर गारो, खासी, जयंतिया, ठीक है, ये है यहाँ पर गारो, खासी और जयंतिया, ठीक है, पटकाई बूम, इस तरह से यहाँ पटकाई बूम है, लेकिन मणिपुर त्रिपुरा में इसका हिस्सा नहीं होता, किसका, पटकाई बूम का। पटकाई बूम में बहुत सारे हैं ये, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, पूर्वांचल पर्वतमाला में। अगर कोई पटकाई श्रृंग पहाड़ियाँ किन पर्वत श्रृंखलाओं से संबंधित है? तो पटकाई किसकी है, हिमाचल के, पूर्वांचल, हिमगिरी या फिर हिंदू कुश। तो पटकाई किसकी है, ये है पूर्वांचल की, ठीक है। पूर्वांचल हिमालय की मत लगा देना, गलत हो जाएगा आंसर। तो क्या होगा, पूर्वांचल होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा पटकाई पहाड़ियों में संलग्न नहीं है? तो पटकाई जो पहाड़ियाँ हैं वो देखिए, जब वही हम पूर्वांचल का जो मैप बनाए एक, ठीक है, ये इस तरह से ये, ठीक है, इस तरह से ये ना लगभग, तो अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, इस तरह से। और उसके बाद में क्या, अरुणाचल प्रदेश के बाद में यहाँ पर देखें नागालैंड, नागा में नागालैंड, ठीक है। उसके बाद में है ये मणिपुर, ये क्या है, मणिपुर, ये नागालैंड है, ये अरुणाचल प्रदेश, और मणिपुर के नीचे है आ, कौन सा, मिजोरम, ठीक है, यहाँ पर है ये मिजोरम इस तरह से। और यहाँ पर पड़ता है कौन सा, यहाँ जो इस तरह से ये हिस्सा है ना ऐसे जाता, तो यहाँ पड़ता है क्या, त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा। तो त्रिपुरा यहाँ, और पटकाई बूम जो है इस तरह से हैं ये, ठीक है, पटकाई बूम जो है, पटकाई जो पहाड़ियाँ हैं ये यहाँ पर हैं, तो इनमें ही गारो, खासी, जयंती सारी पटकाई के ही उसमें आती हैं। तो यहाँ पर सही आंसर होगा त्रिपुरा, यानी कि इसमें भी है ये, इसमें भी है, इसमें भी, लेकिन इसमें ये नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है, त्रिपुरा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन एक कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्यों के मिलन स्थल पर स्थित है? अभी इस प्रश्न का सही आंसर बताया था मैंने। देखिए कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु ये पूछ लिया, कभी पूछता है कि पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट कहाँ पर आकर मिलते हैं, और अब पूछ लिया कि कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्यों के मिलन स्थल पर स्थित है कौन है, तो वही है नीलगिरी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। दोदा बेटा इसकी सबसे ऊंची चोटी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, निम्न में से वे पहाड़ियाँ कौन सी हैं जो पूर्वी और पश्चिम घाटों को जोड़ती हैं? अब वही प्रश्न पूछ लिया, पहले राज्यों के पूछ लिया, अब पूछ लिया वो घाटों में है कि पूर्वी और पश्चिम घाट जहाँ आकर मिलते हैं नीलगिरी पर मिलते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में से वे कौन, वे पहाड़ियाँ कौन सी हैं जो पूर्वी और पश्चिम घाटों को जोड़ती हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि नीलगिरी। पीछे भी यही प्रश्न था क्या, पूर्वी और पश्चिम घाटों को जोड़ती हैं। ओ, क्वेश्चन चलिए एक ही क्वेश्चन हो गया वो, कोई बात नहीं, चलिए तो नीलगिरी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखें, नीलगिरी पर्वतमाला जिस राज्य में स्थित है, तो नीलगिरी कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उड़ीसा या उत्तराखंड? उत्तराखंड तो कहाँ है, ऊपर पहुंचेगा, महाराष्ट्र यहाँ आ गया, उड़ीसा इधर आ गया, और नीचे कौन सा बचा ये तमिलनाडु, तो तमिलनाडु में तो स्थित है यहाँ, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा, Tamil Nadu. Next question forty nine question है, निम्न निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी भारत के सबसे दक्षिण भाग में स्थित है? सबसे दक्षिण भाग में दे नीलगिरी, कार्डमम, पलानी या फिर अन्नामलाई। तो सबसे दक्षिण में, अब देखिए इसका क्रम देखें एक बार, ठीक है, इनका क्रम देख लें।
देखो जो इस तरह से ये दक्षिण भारत है ना, तो सबसे नीचे यहाँ पर आपको मिलेगी कौन सी, कार्डेमम, ठीक है, कौन सी मिलेगी, कार्डेमम पहाड़ी। बताया था ना कि हिमालय से लेकर के कार्डेमम तक कवर करेंगे, तो सबसे दक्षिण में क्या है, कार्डेमम है। कार्डेमम, कार्डेमम के बाद में क्या है, उसके बाद में है अन्नामलाई, ठीक है, उसके बाद में क्या कौन सी है, अन्नामलाई, अन्नामलाई। और अन्नामलाई के बाद में ऊपर कौन सी है, यहाँ पर फिर आती थी आपकी नीलगिरी, ठीक है, कौन सी है, नीलगिरी, सॉरी इधर से कर लो इसे, नीलगिरी, ठीक है, नीलगिरी। तो इस तरह से तो सबसे दक्षिण में कौन सी हुई, आप हुई कार्डेमम। तो सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कार्डेमम की पहाड़ियाँ, ठीक है, या इलायची पहाड़ी भी कहते हैं, इलायची पहाड़ियाँ तमिलनाडु में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है और ये आखिरी प्रश्न है, ठीक है, और इसी का जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन होंगे, इसके आगे के जो प्रश्न होंगे हम उन्हें अगली वीडियो में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि लगभग सौ के आसपास ये प्रश्न दिए हैं और अभी तो बहुत सारी चोटी रह रही हैं, ठीक है, तो उनके बारे में बात करनी है। तो फिफ्टी क्वेश्चन देखते हैं आज, उसके बाद में अगले वीडियो में बाकी के प्रश्न हम देख लेंगे। तो कार्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है, इसका तो प्रश्न का सही जवाब आपने लगा ही लिया होगा, ठीक है। तो देखिए कहाँ पर है ये, तो सबसे नीचे जब हम ऐसे चलते हैं तो यहाँ पर क्या है ये, ये भाई ये क्या है, तो ये केरल ही तो है, ठीक है, ये केरल है, ठीक है, ये है आपका केरल, और उसके बराबर में ये इधर ये क्या है, ये आपका तमिलनाडु है, इस तरह से ये तमिलनाडु है। तो कहाँ पर है ये, केरल में। देखो महाराष्ट्र तो यहाँ पर हो गया, तो महाराष्ट्र में तो हो नहीं सकती, जम्मू कश्मीर यहाँ हो गया, हिमाचल यहाँ हो गया, तो इनमें तो हो नहीं सकती, तो कहाँ पर है ये, केरल में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो चलिए हमने आज फिफ्टी क्वेश्चन देख लिए हैं और फिफ्टी क्वेश्चन देखेंगे, फिफ्टी के बाद में जितने भी आगे के जो क्वेश्चन बचेंगे उन्हें हम अगले वीडियो में देखेंगे। और तब तक के लिए आप इन पचास प्रश्नों को एकदम कंप्लीट कर लीजिए, अच्छे से याद कर लें, तैयार कर लें, एक से दो बार रिवीजन जरूर करें ताकि आपको अच्छे से ये क्वेश्चन याद हो जाएं और आपको कहीं कोई किताबों में पर्चे ना पलटने पड़ें, ठीक है। तो वीडियो देख लें और सब कुछ तैयार हो जाएगा आपको। तो चलिए फिर आगे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, इसी के पार्ट सेकंड के साथ में मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ ही साथ अपने दोस्तों को, फ्रेंड को, अपने रिश्तेदारों को जहाँ कहीं भी भाई शेयर हो सके ना शेयर कर दें और साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर करवा दें, ठीक है। तो चलिए फिर आगे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.